हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरा चैनल पे। मेरा चैनल का नाम है ELECTRONICS INDIA। मैं लोटन फिर लेके आया हूँ एक नया वीडियो। देख सकते हैं हमारे पास एलजी का एक पीसीबी लेके आया हूँ। इस पीसीबी का प्रॉब्लम देखूंगा, सॉल्यूशन करके भी बताऊंगा। तब तक हमारा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। और मेरा चैनल पे जो नया दोस्त है उसको कहूँगा मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। दोस्तों मेरा जो आज पीसीबी लेके आया हूँ, ये मैं एक L G, L G twenty one inch का नॉर्मल टीवी का पीसीबी लेके आया हूँ। और ये जो ट्यूब देख रहा है ये हमारा टेस्टिंग ट्यूब है, इसीलिए ये टेस्ट, टेस्टिंग ट्यूब पे मैं चेक करूँगा आज और इस पीसी का प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व करूँगा। तो वीडियो लास्ट तक देखते रहिए तो पता चल जाएगा कहाँ पे क्या प्रॉब्लम है, होता है, रहता है। ठीक है, मैं टीवी को पावर दे देता हूँ। पावर देने के बाद पावर इंडिकेटर जल गया। जलने के बाद स्टैंड बाई से रिलीज भी हो गया है। और रिलीज हो जाने के बाद हमारे टीवी पे जो प्रॉब्लम दिख रहा दे रहा है वो वाला प्रॉब्लम देख, देख लेते हैं। क्योंकि ये वाला देखिए ये भी कनेक्शन मैंने करके रखा था और ये भी कनेक्टेड करने के बाद भी हमारा टीवी पे कोई भी पिक्चर नहीं है, सिर्फ हमारा ए भी लिखा आ रहा है और ए भी लिखा के बाद हमारा कुछ भी नहीं आ रहा है और स्क्रीन हमारा पूरे पूरा ब्लैक हो गया है। और मैं जब टीवी ए भी को चेंज करके मैं चैनल पे दे देता हूँ, देखिए चैनल पे देने के बाद चैनल का लिखा, चैनल का जो नंबर होता है, नंबर आने के बाद ये ब्लू स्क्रीन पे आ जाता है, लेकिन हमारा टीवी पे जो स्नो होना चाहिए वो स्नो नहीं है। मैं फिर से चैनल चेंज करता हूँ, देखिए स्नो होना चाहिए इस पे, लेकिन इस पे स्नो नहीं है। मतलब दोस्तों क्या हुआ, इस पे जो हमारे पिक्चर का ग्राफिक्स आना चाहिए वो पिक्चर ग्राफिक्स नहीं है। क्यों नहीं है वो देखने के लिए एक एक चीज़ को चेक करेंगे तो पता चल जाएगा कहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है। और एक चीज़ बता दूँ दोस्तों, मैं जब टीवी को चैनल को चेंज करता हूँ और ई एस टी का फोकस ज़्यादा थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, देखिए अंदर में हमारा स्नो दिख रहा है और उसके बाद ब्लू स्क्रीन आ जाता है। और फिर से मैं चैनल को चेंज कर रहा और देखिए अंदर में हमारा स्नो है, लेकिन ये रिक्टर स्क्रीन के ऊपर हमारा स्नो आ रहा है। मतलब क्या हुआ, अंदर में तो स्नो है और ए भी लगाने के बाद भी हमारा ए भी पे तो पिक्चर थोड़ा सा आना चाहिए। ये देखिए मैं ए भी डाल दिया और ए भी डालने के बाद हमारा टीवी पे स्क्रीन को बढ़ाएंगे और स्क्रीन को बढ़ाने के बाद देखिए अंदर में हमारा टीवी का पिक्चर दिख रहा है, हल्का सा एक पिक्चर दिख रहा है। मतलब दोस्तों क्या हुआ, अंदर में तो पिक्चर है लेकिन जो क्लियरनेस जो पिक्चर होना चाहिए और हमारा रिक्टस जो हाई स्क्रीन में बढ़ा बढ़ा के ये पिक्चर दिख रहा हूँ, लेकिन इस पे नॉर्मल पे हमारा पिक्चर होना चाहिए, लेकिन इस पे पिक्चर नहीं है। और एक चीज़ बता दूँ, जब मैं मेनू दबाता हूँ, देखिए मेनू का लोगो ओके है और चैनल का लोगो ओके है, लेकिन हमारा पिक्चर नहीं आ रहा है।
मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम है ये हमारा एबीएल सेक्शन पे आ रहा है और एबीएल हमारा ग्राफिक्स को तैयार करने के लिए ज़रूरी होता है। और मैं मेनू को दबा के हटा देता हूँ। और एक चीज़ बता दूँ दोस्तों, हमारा ये जो पीसीबी था, मैं जो पार्टी का घर में गया था तब ये वाला पीसीबी को मैंने जब चेक किया तो हमारा ये वाला ईएसटी हमारा ख़राब निकला था। ये वाला ईएसटी हमारा क्रैक हो गया था और क्रैक होने के कारण ही जब भी मैं टीवी को स्टार्टिंग करा तो हमारा टीवी पे स्पार्किंग हो रहा था, अंदर में ईएसटी पे स्पार्किंग हो रहा था। इसीलिए मैं नया वाला एक ईएसटी लगा चुका हूँ, देख सकते हैं। मैं ये वाला नया वाला ईएसटी लगाने के बाद भी हमारा जो स्पार्किंग का प्रॉब्लम था वो वाला सॉल्व हो गया है और हमारा लाइट भी आ गया है, लेकिन हमारा पिक्चर नहीं है। वो पिक्चर कहाँ से आता है, क्यों आता है, वो देखने के लिए मैं पीसीबी को पलट लेता हूँ और पलटने के बाद देखेंगे कहाँ पे है। एक तो दोस्तों हमारा ये जो प्रॉब्लम है हमारा एबीएल वोल्टेज मिसिंग हो जाने के कारण ही होता है। एबीएल जब तक हमारा ईएसटी को ठीक ठाक हमारा सेंस नहीं देगा तो हमारा टीवी पे पिक्चर नहीं आएगा। इसीलिए मैं टीवी को फिर से पावर दिया। पावर देने के बाद टीवी स्टैंड बाय से रिलीज हो गया है। मैं एबीएल का पिक्चर, एबीएल का जो वोल्टेज होता है, एबी का, एबीएल का वोल्टेज चेक करूंगा, क्योंकि दोस्तों हमारा पावर सेक्शन सही है, नहीं तो हमारा टीवी स्टार्टिंग नहीं होता। और हमारा फाइव वोल्ट एट वोल्ट भी रही, रेडी है, इसीलिए हमारा टीवी रनिंग है, लेकिन इस पर पिक्चर नहीं है। जो हमारा हाई जो स्क्रीन नीचे साइड का लाइट का जो पीसेट होता है, पीसेस पीसेट को जब बढ़ा देता हूँ अंदर में पिक्चर दिख रहा है। इसीलिए इसका सभी वोल्टेज ओके होना चाहिए। जो हमारा power section, regulator section okay है। ईएसटी पे भी हमारा 180 वोल्ट जो 200 वोल्ट होता है वो भी सही है, fourteen volt plus fourteen volt minus वो भी सही है। नहीं तो हमारा वर्टिकल सेक्शन पे पिक्चर पे जो पिक्चर होता है वो वर्टिकल सेक्शन काम नहीं करता है, ठीक है, वो भी सही है। उसके बाद भी हमारा टीवी पे क्यों पिक्चर नहीं है, ये जो हमारा पॉइंट दिख रहा है एबीएल, एबीएल पे हमारा वोल्टेज होना चाहिए मिनिमम, हमारा एक वोल्टेज होना चाहिए जो 14 से 20 वोल्ट तक हो सकता है। इस पे 14.9 दिख रहा है, मतलब हमारा एबीएल पे वोल्टेज आ गया है। क्योंकि दोस्तों ये वोल्टेज आ गया है, हमारा पिक्चर आना चाहिए, नहीं तो, लेकिन फिर भी हमारा पिक्चर नहीं आ रहा है। कभी-कभी आप लोग इसी प्रॉब्लम को फेस करेंगे तो पता चल जाएगा हमारा एबीएल पे वोल्टेज नहीं रहेगा तो हमारा इस वाला प्रॉब्लम देता है, लेकिन इस पे वोल्टेज पहुंच रहा है क्योंकि ये जो 110 वोल्ट के जो 20 वोल्ट जो होता है 110 वोल्ट, उस पे कनेक्शन पे जो रेजिस्टेंस लगाया होता है वो रेजिस्टेंस कभी-कभी काट जाता है, इसलिए हमारा एबीएल पे वोल्टेज नहीं पहुंचता है। देखिए ये जो फॉयल है, ये फॉयल के बाद और एक रेजिस्टेंस लगा के हमारा एबीएल को कनेक्शन दिया गया है, मतलब हमारा एबीएल सेक्शन पे वोल्टेज पहुंच रहा है। एबीएल के वोल्टेज पहुंचने के बाद भी हमारा टीवी पे पिक्चर क्यों नहीं है, ये देखने के लिए ये जो हमारे एबीएल का कनेक्शन के साथ ये देखिए एक ये जो रेजिस्टेंस दिया गया है, रेजिस्टेंस के साथ एक डायोड लगाया हुआ है। ये ये वाला रेजिस्टेंस के बाद डायोड लगाया हुआ है। और ये डायोड क्या करता है, इस पे जो हमारा आईसी का जो फीडबैक रहता है, जो ABL feedback, EHT feedback जो रहता है, वो वाला सिस्टम को कंट्रोल करता है। वो वाला फ्लिप सेंस देता है तो हमारा ईएचटी जो ग्राफिक्स होना चाहिए वो ग्राफिक्स आना चाहिए। इसीलिए ये वाला डायोड को चेक करना ज़रूरी है, क्योंकि ये डायोड हमारा ख़राब रहेगा तो ये वाला प्रॉब्लम देगा। लेकिन मैं पूरी तरह से चेक कर चुका हूँ, ये वाला डायोड भी सही है। डायोड सही रहने के बाद भी हमारा पिक्चर नहीं है, मतलब दोस्तों इस साइड पर प्रॉब्लम रहेगा। और इस प्रॉब्लम को चेक करने के लिए मैं वोल्टेज चेक करवा देता हूँ। जो हमारा ये वाला जो रेजिस्टेंस के बाद जो वोल्टेज तैयार हो रहा है, ये वाला पॉइंट पे रहेगा, इस वाला पॉइंट पे देखिए 13.8 दिख रहा है। और ये वाला जो पॉइंट का जो वोल्ट पॉइंट है, ये हमारा आईसी से डायरेक्ट आया है। देखिए फॉयल को चेक करेंगे तो पता चल जाएगा। ये वाला जो ABL लिखा हुआ है, ABL कनेक्शन, और ABL पे हमारा एक कैपेसिटर लगाया हुआ होता है, वो वाला कैपेसिटर पे हमारा वोल्टेज 4.2 दिख रहा है। मतलब दोस्तों ABL को जो सप्लाई जाना चाहिए, आईसी का जो ABL होता है वो आईसी का ABL पे भी वोल्टेज पहुंच रहा है, लेकिन फिर भी टीवी स्टार्टिंग नहीं, जो पिक्चर होना चाहिए पिक्चर स्टार्टिंग नहीं है, जो ग्राफिक्स होना चाहिए ग्राफिक्स नहीं है। मतलब दोस्तों और एक चीज़ चेक करना है, ये जो हमारा ABL को सप्लाई दे रहा है, ये फॉइल को चेक कर दीजिए तो पता चल जाएगा। ये वाला रेजिस्टेंस के बाद हमारा पॉइंट गया है, ये वाला EHT जो लिखा हुआ है, EHT ये वाला पॉइंट पे जाता है, और, और एक पॉइंट पे जाता है जो इस लास्ट वाला जो पॉइंट होता है, ये लास्ट वाला आईसी का जो पॉइंट होता है, इस पे दिख नहीं रहा है, नहीं तो पता देता क्या लिखा हुआ है, इस वाला पॉइंट पे आता है। मतलब हमारा आईसी से कंट्रोल होके ही हमारा पिक्चर आता है। वो वाला प्रॉब्लम है जो इसीलिए ही हमारे टीवी पे पूरा ब्लैक स्क्रीन आ गया है। मेनू दबाने पे हमारा तो लिखा तो आ रहा है, जो लोगो होता है लोगो तो आ रहा है, लेकिन हमारा एबी का ग्राफिक्स या हमारा जो नॉर्मल चैनल का जो स्नो होता है वो स्नो नहीं है। इसीलिए मैं एक चीज़ चेक करूँगा, ये जो ABL का कनेक्शन है, जो आईसी का जो ABL कनेक्शन है, ये अभी ABL कनेक्शन को ओपन करेंगे। ओपन करने से पहले इसको चेक कर लेते हैं, इस पे हमारा मिल रहा है 4.2 और इसको ओपन करके आईसी का जो पिन है, आईसी का पिन पे हमारा वोल्टेज कितना निकल रहा है वो वाला पॉइंट को भी चेक करना है। मैं इस पिन को ओपन करूंगा, ओपन करने के बाद इसको चेक करूंगा कहाँ ये जो हमारा आईसी है, मेन प्रोसेसर है, प्रोसेसर पे कितना वोल्टेज निकल रहा है। ठीक है, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ।
दोस्तों मैंने आईसी का जो पिन बोला था, ये जो एबीएल का पिन होता है, एबीएल पिन को मैंने ओपन कर चुका हूँ। ओपन करने के बाद फिर से टीवी को पावर देंगे। पावर देने के बाद देखेंगे इस पर जो वोल्टेज है वो वोल्टेज कितना आईसी से निकल रहा है। ये तो हमारा डायरेक्ट एक फाइव वोल्ट से रेजिस्टेंस लगा के ये वाला वोल्टेज दिया जाता है, वो वाला वोल्टेज तो हमारा ही कैपेसिटर पे हमारा वोल्टेज आ रहा है, देखिए फोर पॉइंट नाइन। और जो हमारा आईसी का जो पिन है, आईसी का पिन पे कितना वोल्टेज देखिए, ये वन पॉइंट टू दिख रहा है। इसको टच करेंगे तो दोनों पे तो हमारा फोर पॉइंट नाइन दिख रहा है, फोर पॉइंट टू दिख रहा है। और इसको ओपन करके जब मैंने इसको आईसी का सिर्फ आईसी का पिन को टच किया तो इस पे दिख रहा है one point three, one point one, one point three इसे ऐसे ही दिख रहा है। इस पे हमारा ज़्यादा वोल्टेज होना चाहिए था, जो हमारा आईसी है आईसी काम नहीं कर रहा है, क्योंकि आईसी काम करेगा तो ये वाला पिन पे हमारा मिनिमम 3.3 वोल्ट तक रहेगा। ये 3.3 वोल्ट तक रह, रहना चाहिए था, नहीं तो ये वाला सिस्टम जो एबीएल है, एबीएल सही तरीके से काम नहीं करेगा, क्योंकि आईसी जो ईएसटी से जो हमारा वोल्टेज आ रहा है या हमारा प्रोसेसर से जो फ्लिप जा रहा है, वोल्टेज जा रहा है, वो वाला सिस्टम ये डायोड के थ्रू कंट्रोल होता है। लेकिन इस पे आईसी पे ही कोई वोल्टेज प्रॉब्लम रहेगा तो ये वाला पिन पे वोल्टेज प्रॉब्लम है, इसीलिए ही ये वाला ग्राफिक्स नहीं बन रहा है। मैं क्या करूँगा, ये वाला जो आईसी लगाया हुआ है ये आईसी को ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद एक नया वाला आईसी लगाऊंगा जो रेडी आईसी है, उसको लगाने के बाद इस पर कितना वोल्टेज आ रहा है वो चेक करूँगा, तो पता चल जाएगा। जो इस पर वन पॉइंट वन या वन पॉइंट थ्री दिख रहा है, देखिए इस पर वन पॉइंट टू दिख रहा है, वन पॉइंट थ्री दिख रहा है, वो वाला वोल्टेज हमारा मिनिमम थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट तक होना चाहिए, इसीलिए मैं आईसी को चेंज करता हूँ। दोस्तों टाइम टाइम के बचत होने के कारण ही मैंने ये वाला बेस लगा के पहले ही रखा था आप लोगों को दिखाने के लिए, तो आसान होगा काम करने के लिए, इसीलिए मैंने ये बेस को, बेस से मैं आईसी को ओपन कर चुका हूँ। जो आईसी पहले लगाया हुआ था वो आईसी का नाम देखेंगे, A T D A triple one zero five P S N three three A N four, ये वाला आईसी था। इस आईसी के बदले में मैं एक रेडी आईसी लगाऊंगा। हमारे पास एक रेडी आईसी है और देखिए वही नंबर का आईसी जो T D A triple one zero five P S N three three A N four, यही वाला आईसी को मैं इस पर कनेक्ट कर देता हूँ। और कनेक्ट कर देने के बाद देखेंगे जो हमारा वोल्टेज मिसिंग एबीएल का होता है, हो रहा है, वो वाला प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। ठीक है, मैं इसको कनेक्ट कर लेता हूँ और कनेक्ट हो गया है। मैं पीसीबी को पलट लेता हूँ और पलटने के बाद फिर से मैं टीवी को पावर दूंगा।
टीवी को पावर देने के बाद हमारा टीवी जब स्टार्टिंग हो जाएगा, स्टार्टिंग होने के बाद इसका वोल्टेज चेक करेंगे। जो हमारा ये वाला पॉइंट पे हमारा 4.5, 4.5 या 4.7 तक दिख रहा था, उस पर हमारा 4.9 या 5 वोल्ट दिखना शुरू हो गया है। और उसके बाद ये जो पिन पे हमारा मिनिमम हमारा 3.3 वोल्ट तक होना चाहिए था, उस पर हमारा 1.7, 1.3 दिख रहा था। वो वाला सेम पॉइंट पे चेक करेंगे, इस वाला पॉइंट पे देखिए हमारा 3.2 बनना शुरू हो गया है। मतलब क्या हुआ, नया वाला आईसी लगाने के बाद ये जो पिन पे जो वोल्टेज आना चाहिए वो वोल्टेज आ गया है। और वोल्टेज आ जाने के बाद हमारा टीवी पे भी सही तरीके से पिक्चर आना चाहिए। इसको टच कर लेता हूँ और टच करने के बाद हम लोग पिक्चर देखेंगे। दोस्तों देखिए हमारा टीवी पे जो पिक्चर नहीं था और सिर्फ स्नो जो हमारा एबी का लोगो दिख रहा था या मेनू का लोगो दिख रहा था और हमारा ग्राफिक्स नहीं था, वो वाला ग्राफिक्स आ चुका है। मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम था वो वाला प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। जैसे मैं बता रहा था, मैं इसको कनेक्ट कर लेता हूँ। कनेक्ट करने के बाद मैं टीवी को फिर से स्टार्टिंग कर लेता हूँ। दोस्तों आज जो मैं बता रहा था, आज का जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम था दोस्तों, जब मैं टीवी को स्टार्टिंग किया तो हमारा जो स्नो का जो, जो चैनल का जो लोगो होता है, चैनल का नंबर होता है, नंबर आने के बाद हमारा टीवी पे स्नो आना चाहिए था। मैं चैनल पे चेंज कर लेता हूँ। चैनल पे चेंज कर लिया और देखिए हमारा टीवी पे पूरी तरह से स्नो आ चुका है। मतलब दोस्तों जो हमारा ग्राफिक्स नहीं था, स्नो नहीं था, वो वाला स्नो आ चुका है। और मेनू का लोगो दबाता हूँ तो देखिए ये मेनू का लोगो भी है और हमारा स्नो भी है। मतलब हमारा जो ग्राफिक्स का प्रॉब्लम था वो ग्राफिक्स हट सही हो गया है। और हमारा टीवी पे जो स्नो नहीं था, स्नो भी आ गया है। और मैं जब अभी दबाता हूँ, ये भी दबाने के बाद हमारा पिक्चर भी आ चुका है। मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम था वो पूरी तरह से सॉल्व हो गया है। इस प्रॉब्लम क्यों आया वो वाला सेक्शन पे जाता हूँ, क्यों प्रॉब्लम आया था दोस्तों। जब मैंने जाके देखा तो ये वाला ई एस टी बास्ट हो गया था, ये वाला ई एस टी बास्ट हो गया था। जब भी मैं इस टीवी को स्टार्टिंग करने की कोशिश करता हूँ तो ये वाला ई एस टी स्पार्किंग कर रहा था और स्पार्किंग करने के कारण ही हमारा कुछ तो वोल्टेज स्पार्किंग करके हमारा आईसी का जो ABL सेक्शन है, ABL सेक्शन को ख़राब कर दिया है। इसीलिए ही ये वाला आईसी ख़राब हो गया था। मैंने एक नया वाला आईसी लगा लगा दिया और लगाने के बाद इसका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गया है। ठीक है दोस्तों, इसी तरह का नया नया वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।